इसके बाद फिर हम चलेंगे, क्योंकि पाँच दिन का ये त्यौहार है। इसके बाद हम चले जाएंगे नरका चौदस, यानी कि इसके बाद kali chaudas का पूर्व बनाया जाएगा। इसके बाद kali chaudas का पूर्व बनाया जाएगा। अब kali chaudas की जो तारीख है वो तीस अक्टूबर बताई गई है, तीस अक्टूबर बताई गई है। अब इस kali chaudas को जो है बड़ी सुंदर पूजा है, क्योंकि बड़ा ज़बरदस्त ये पूर्व है, क्योंकि पाँच दिन हमें जो है पूजा में लगना है और पाँच दिन तक हम पूजाओं का आनंद ले सकते हैं। इसके बाद इस नरक, इसको नरक चौदस भी कहते हैं, क्योंकि ये चौदस जो है, ये पूजा जो है ये बड़ी महत्वपूर्ण है। और ये इस पूजा के अंदर अगर आप कृष्ण पूजा करते हैं और कृष्ण को पुष्पम पत्रम और आप भोग लगाते हैं तो नरक का नरक के अंदर आप कभी नहीं जाएंगे और आप सीधा भगवान के परम धाम में जाएंगे। और इसको रूप चौदस भी कहते हैं और इसको kali chaudas भी कहते हैं। तो ये तीन नाम से जानी जाती है। और इसी के दिन जो है, और ये तीस अक्टूबर को ये जो पूर्व बुधवार के दिन बनाया जाएगा। और इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने नरकासुर का वध किया था, उसको मार दिया था, क्योंकि उसने बहुत बड़ा अपराध किया था और उसने सोलह हज़ार एक सौ कई गोपियों को अपनी अपनी उनको बंदी बना के रखा था। तो भगवान ने उन सबको अपनी उनकी कैद से आज़ाद किया था, मुक्त किया था। तो उस दिन जो है वो पूजा का विधान बताया जाता है। तो kali chaudas के दिन जो है वो श्री हनुमान जी का भी विधान बताया जाता है। और कुछ लोग जो है वो संध्या काल के अंदर भी जो है वो हनुमान जी की उपासना करते हैं, हनुमान जी को तेल सिंदूर चढ़ाते हैं और उसकी आराधना करते हैं। और इस पूर्व में कुछ लोग जो है वो धर्मराज जी की भी पूजा करते हैं और अपने घर के बाहर जो है एक दीपक का निर्माण करते हैं और दीपक को जलाकर जो है वो धर्मराज का पूजन किया जाता है। इससे अकाल मृत्यु का भय भी समाप्त हो जाता है। तो उसी प्रकार से फिर कुछ लोग अपनी कुल देवी महाकालका की पूजा करते हैं और कुछ लोग ये पूजा रात को भी करते हैं, कुछ पूजा ये संध्या से पहले भी करते हैं। तो महाकालका की भी पूजा इसमें आरंभ की जाती है। तो ये पूर्व जो है ये शाम को पाँच बजे से लेकर आठ बजे तक भी आप इस पूर्व को बना सकते हैं और तीस अक्टूबर के दिन। और ये kali chaudas, नरका चौदस और रूप चौदस का इसको नाम दिया गया है। तो ये भी बहुत अच्छा पूर्व है। और इस पूर्व के दिन भी पाठ तो आपका घर पे लगा ही होता है, क्योंकि Dhanteras आप पाठ लगा देते हैं और इसके बाद ये पूजा भी आप करें तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी और जो है भय जो होगा मृत्यु का वो भी समाप्त होगा, सारे कष्ट खत्म हो जाएंगे, सारे रोग खत्म हो जाएंगे। तो ये भी बड़ा ज़बरदस्त पूर्व है जो हमारे sanatan dharm के अंदर कार्तिक मास के अंदर बनाया जाता है।